हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Villagers concept में। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन में हम लोग एक बार फिर से देखने जा रहे हैं SK jha Sir के द्वारा जो बुक लॉन्च किया गया है volume two book Bihar SSC second inter level vacancy के लिए, जिसमें कि टोटल 21 सेट दिया हुआ है इस बुक में। तो आज के सेशन में हम लोग इस बुक का सेट नंबर चार कवर करेंगे और इस वीडियो से पहले हम लोग इस बुक का तीन सेट ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो अगर आप लोग उस तीनों वीडियो को नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया जाएगा, यहाँ से आप लोग देख लीजिएगा, या फिर हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं। अगर चैनल पर नए होंगे तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कीजिएगा। और पीडीएफ के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहां से इसका पीडीएफ ही आप लोगों को रिवीजन करने के लिए मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं इस बुक का आ, सेट नंबर फोर का यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट यहाँ जो दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि बांध में जमा पानी में कौन सी ऊर्जा होती है। बांध में जमा पानी में कौन सी ऊर्जा होती है? तो सही आंसर इसका हो जाएगा, देखिए यहाँ पे स्थितिज ऊर्जा होती है। ठीक है, एक बांध में जमा पानी में स्थितिज ऊर्जा होती है। देखिए स्थितिज ऊर्जा जो है यह ऊर्जा का वह रूप है जो किसी वस्तु की स्थिति या भागों की व्यवस्था से उत्पन्न होती है और यह संग्रहित ऊर्जा है जो गतिज ऊर्जा बन सकती है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित अंग्रेजों में से कौन था जिसने सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा देखिए यहाँ पे चार्ल्स विल्किंस। ठीक है, चार्ल्स विल्किंस जो है यह एक अंग्रेज भारतविद थे जो कि एशिया, एशियाटिक सोसाइटी के संस्थापकों में से एक थे और उन्होंने ही सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। मैथ और रीजनिंग का जो है जो भी क्वेश्चन आएगा उसका आंसर टिक करते चलेंगे, आप लोग इसको खुद से सॉल्व कर लीजिएगा। ठीक है, तो थ्री का यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर चार का सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन जो दिया हुआ है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पाँच देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर पाँच का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हो जाएगा सिक्स और क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिए यहाँ पे जो दिया हुआ है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन को पढ़ लीजिए पहले आप लोग। उसके बाद देखिए आगे और दिया हुआ है, आगे यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सात का वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आप चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन में क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आठ हो जाएगा और इस क्वेश्चन में देखिए फ्रेंड्स कह रहा है कि पेशवाई को कब समाप्त किया गया है। पेशवाई को कब समाप्त किया गया है तो याद रखिएगा 1818 ईस्वी में। ठीक है, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो हुआ था 1818 ईस्वी में, तो इसी के मराठा की जो पराजय हुआ था, इसमें मराठों की पराजय के साथ ही पेशवाई को क्या कर दिया गया था, समाप्त कर दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। इसमें कह रहा है कि ओबेरान, टाइटेनिया, एरियल, अम्बीरियल और मिरांडा ये पांचों किस ग्रह के उपग्रह है, किस ग्रह के उपग्रह है? तो याद रखिएगा यह अरुण ग्रह के उपग्रह है, ठीक है, यह अरुण ग्रह के उपग्रह है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर दस यहाँ जो देखिए दिया हुआ है, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन दिया हुआ कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से किस राज्य में दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा नहीं होती है, किस राज्य में? तो वह होता है देखिए तमिलनाडु राज्य में, ठीक है, तमिलनाडु राज्य में होता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है देखिए बारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। उसके बाद कह रहा है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन जिस तिथि को हुआ था वह थी, यानी कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किस ईस्वी को हुआ था? तो सही आंसर इसका देखिए 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन ईस्वी को, ठीक है, 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन ईस्वी को जो है राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट यहाँ पे कह रहा है कि परिपक्व शुक्राणु कहाँ उत्पन्न होते हैं, परिपक्व शुक्राणु कहाँ उत्पन्न होते हैं? तो याद रखिएगा यह वृषण में उत्पन्न होते हैं। परिपक्व शुक्राणु कहाँ? वृषण से निर्मित होते हैं। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन देखेंगे पंद्रह नंबर, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद जो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर ऑप्शन नंबर देखिए बी हो जाएगा। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है कि अंग्रेजों का पेंशनर बनने वाला प्रथम मुगल बादशाह कौन था? तो सही आंसर इसका देखिए यहाँ पे शाह आलम द्वितीय हो जाएगा, ठीक है, शाह आलम द्वितीय जो है यह अंग्रेजों का प्रथम पेंशनर बनने वाला मुगल बादशाह था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही। उसके बाद अगला क्वेश्चन अठारह नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी होगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन दिया देखिए उन्नीस नंबर, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बीस, और इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर बीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आप चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। और देखिए इस पे कह रहा है कि जल का वाष्पीकरण किस पर होता है, जल का वाष्पीकरण किस पर होता है? तो याद रखिएगा यह सभी तापमानों पर होता है, ठीक है, क्या होता है? सभी तापमानों पर होता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, बाईस नंबर क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, इसका जो सही आंसर हो जाएगा बाईस का वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट जो दिया हुआ देखिए कह रहा है कि घोल ए का पीएच सिक्स है, घोल बी का पीएच एट है और घोल सी का पीएच दो है, कौन सा घोल सबसे अधिक हाइड्रोजन आयन सांद्रता वाला है? तो वह हो जाएगा देखिए यहाँ पे आ, सी वाला, ठीक है, सी का सी का पीएच जो टू दिया हुआ यहाँ पे ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे चौबीस नंबर जो दिया हुआ देखिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा यहाँ पे 25, ठीक है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 25 हो जाएगा। और 25 नंबर क्वेश्चन का जो देखिए राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26, और क्वेश्चन नंबर 26 जो दिया हुआ है देखिए कह रहा है कि क्रिकेट से संबंधित प्रसिद्ध पुस्तक क्रिकेट माई स्टाइल के लेखक कौन है? क्रिकेट माई स्टाइल के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं Kapil Dev. Option number A हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट देखेंगे, इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन इमारतों को नुकसान पहुंचा सकता है? निम्नलिखित में से कौन इमारतों को नुकसान पहुंचा सकता है? तो वह हो जाएगा देखिए यहाँ पे सुपरसोनिक विमान द्वारा निर्मित शॉक तरंगे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 28, और इस क्वेश्चन में देखिए कह रहा है कि सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए। ठीक है, और ये हड़प्पीय स्थल है। ठीक है, क्या है ये? हड़प्पीय स्थल है। इसको क्या करना है? सुमेलित करना है। तो सही सुमेलित इसका हो जाएगा देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सी में दिया हुआ है यहाँ पे ए का थ्री हो जाएगा, यानी कि मांडा जो है यह जम्मू कश्मीर में, उसके बाद बी का फोर हो जाएगा, दैमाबाद कहाँ है? महाराष्ट्र में, उसके बाद सी का वन हो जाएगा, यानी कि कालीबंगा जो है कहाँ? राजस्थान में, और उसके बाद राखीगढ़ी जो है यह हरियाणा हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उनतीस नंबर क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हो जाएगा देखिए उनतीस, और देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि भारत के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? भारत के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो यह किया जाता है देखिए राष्ट्रपति के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे तीस, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद इकतीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस का जो सही आंसर होगा फ्रेंड्स वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन को पहले आप लोग देख लीजिए। ठीक है, इस क्वेश्चन को पहले आप लोग देख लीजिए, उसके बाद चलिए इसका पहले ऑप्शन देख लेते हैं। देखिए यहाँ जो चार ऑप्शन दिया हुआ है और इसका जो सही आंसर हो जाएगा तैंतीस का वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। चौंतीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पे देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि भौतिकी में किए गए कार्य को परिभाषित किया गया है। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का देखिए यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, इनमें से कोई भी नहीं हो जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे पैंतीस नंबर देखिए दिया हुआ है, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, और छत्तीस का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सैंतीस नंबर, इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा विषाणु रोग नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा विषाणु रोग नहीं है? तो वह हो जाएगा देखिए यहाँ पे टाइफाइड जो है यह विषाणु के द्वारा नहीं फैलता है, बल्कि यह बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु के द्वारा फैलता है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही आंसर। अड़तीस नंबर का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन ये जो दिया हुआ है फ्रेंड्स, कह रहा है कि सागर श्रेष्ठ पुरस्कार 2023 किस पोर्ट को प्रदान किया गया, किस पोर्ट को प्रदान किया गया? तो यह प्रदान किया गया है कोची पोर्ट को, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। चालीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर इनमें से कौन सा है? तो देखिए वह हो जाएगा यहाँ पे माउंट किलिमंजारो, ठीक है, माउंट किलिमंजारो जो है यह अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे बयालीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। तैंतालीस में कह रहा है कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार बल की दिशा क्या, बल की दिशा जो है वह क्या दर्शाएगी? राइट आंसर इसका देखिए अंगूठा दर्शाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही आंसर। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हो जाएगा चौवालीस और कह रहा है इसमें निम्नलिखित में से किसे सेनिया यानी कि नियमित और अस्थायी सेना रखने वाला कहा जाता था? तो यह कहा जाता था देखिए बिंबिसार को, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही आंसर, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, और क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा। उसके बाद छियालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, देखिए छियालीस का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो दिया हुआ है देखिए इसमें कह रहा है नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। कथन देखिए ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र C A O C L two है और कथन दो में है कि इसका उपयोग पेयजल को कीटाणु मुक्त बनाने के लिए किया जाता है। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दोनों कथन सत्य है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे अड़तालीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। उनचास का ऑप्शन नंबर ए है। उसके बाद पचास नंबर क्वेश्चन पहले आप लोग देख लीजिए, पचास नंबर क्वेश्चन को देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद इसका ऑप्शन देखते हैं। देखिए इसका जो ऑप्शन दिया हुआ है सही आंसर पचास का ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी होगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर यहाँ पे इक्यावन हो जाएगा और इक्यावन का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे देखिए कह रहा है कि फ्लोरीन से क्लोरीन में, ब्रोमीन से और फिर आयोडीन में जाना विद्युत ऋणात्मकता क्या होगा? तो देखिए वह हो जाएगा यहाँ पे कम होती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तिरपन, और तिरपन का जो देखिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट दिया हुआ है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चौवन देखिए फ्रेंड्स कह रहा है कि भारत में किस वर्ष पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था? भारत में किस वर्ष पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था? तो याद रखिएगा यह उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में पारित किया गया था। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का देखिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उन्नीस सौ छियासी का पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो है यह भारत सरकार द्वारा भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरपन के तहत अधिनियमित किया गया था। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद जो नेक्स्ट है देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे पचपन दिया हुआ है, ठीक है। इस क्वेश्चन को पहले आप लोग देख लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है, इस क्वेश्चन को पहले आप लोग देख लीजिए, उसके बाद चलिए इसका ऑप्शन देखते हैं।
इसका देखिए यहाँ जो ऑप्शन दिया हुआ है उसका जो सही आंसर हो जाएगा पचपन का, वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छप्पन कह रहा है इस क्वेश्चन में 2022 में शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किस स्थान पर किया गया था? 2022 में शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किस स्थान पर किया गया था? तो सही आंसर है इसका देखिए बीजिंग यानी कि चीन में किया गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे संतावन का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए है। उसके बाद अंठावन नंबर यहाँ देखिए कह रहा है, खाली जगह दिया हुआ है, कह रहा है कि हड्डियों की हड्डियों से, हड्डियों को हड्डियों से जोड़ता है, यानी कि कौन हड्डियों को हड्डियों से जोड़ता है, तो वह है स्नायु। स्नायु क्या करता है? हड्डियों को हड्डियों से जोड़ता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट यहाँ पे जो दिया हुआ है कह रहा है कि भारत का महान्यायवादी कब तक पद धारण करता है, कब तक पद धारण करता है? तो सही आंसर है इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, यानी कि राष्ट्रपति जब तक चाहें। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही। नेक्स्ट यहाँ पे कह रहा है कि ग्राम सभा का अभिप्राय है, ग्राम सभा का क्या अभिप्राय है? तो वह हो जाएगा देखिए यहाँ पे ग्राम स्तर के पंचायत क्षेत्र के निर्वाचक नामावली में पंजीकृत लोग, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट इकसठ नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद दिया हुआ यहाँ पे बासठ नंबर क्वेश्चन, और देखिए बासठ नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा। तिरसठ का देखेंगे यहाँ पे देखिए तिरसठ नंबर क्वेश्चन जो दिया हुआ है कह रहा है इसमें निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाकालीन स्थल गुजरात में था? तो देखिए वो हो जाएगा यहाँ पे लोथल जो है ये गुजरात, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही answer. Next question, captain William Hawkins किस जहाज से भारत पहुंचा था? किस जहाज से भारत पहुंचा था? तो याद रखिएगा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा friends option number option number A हो जाएगा इस क्वेश्चन के यहाँ पे राइट आंसर। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सिक्सटी फाइव यहाँ पे देखिए इस पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा नियम विद्युत धारा के तापन प्रभाव के साथ संबंधित है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर ए यानी कि जूल का नियम। ठीक है, जूल का नियम इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा छियासठ। कह रहा है इस क्वेश्चन में बंगाल की निम्नलिखित फैक्ट्रियों में से एक जो पुर्तगालियों द्वारा स्थापित की गई, तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए हुगली। ठीक है, बंगाल की निम्नलिखित फैक्ट्रियों में से एक जो पुर्तगालियों द्वारा स्थापित की गई वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए हुगली, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सड़सठ नंबर का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी है। उसके बाद है कि भारत में ताजे जल की सबसे बड़ी झील वुलर किस राज्य में स्थित है? वुलर झील किस राज्य में स्थित है? तो याद रखिएगा यह जम्मू कश्मीर में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद कह रहा है कि निम्नलिखित में से दूसरा सबसे बड़ा फाइलम कौन सा है?
दूसरा सबसे बड़ा फाइलम कौन सा है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए मोलस्का, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कह रहा है इसमें कि पंचायती राज व्यवस्था अपनाई गई थी, पंचायती राज व्यवस्था अपनाई गई थी, सही आंसर इसका देखिए लोकतंत्र की शक्तियों के विकेंद्रीकरण के लिए, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद है कि सामान्यतया डेल्टा की आकृति किस प्रकार की होती है? सामान्यतया डेल्टा की आकृति किस प्रकार की होती है? तो देखिए यहाँ पे त्रिभुजाकार होती है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद है जनगणना 2011 के अनुसार भारत में स्त्री साक्षरता की दृष्टि से केरल के बाद दूसरा स्थान किस राज्य का है? केरल के बाद तो दूसरा स्थान जो है फ्रेंड्स वह यह मिजोरम का हो जाएगा। ठीक है, किसका हो जाएगा? मिजोरम का हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है। कह रहा है कि राज्यपाल विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने व्यक्तियों को मनोनीत कर सकता है? तो सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर ए यानी कि एक। ठीक है, राज्यपाल जो है यह विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने व्यक्तियों को मनोनीत कर सकता है? तो एक व्यक्ति को मनोनीत कर सकता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर यहाँ पे दिया हुआ है चौहत्तर और इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौहत्तर का वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी देखिए चौहत्तर नंबर क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर है फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा यहाँ पे देखिए पचहत्तर और देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इस क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक चक्रीय और असंतृप्त है? तो सही आंसर इसका देखिए यहाँ पे बेंजीन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद नेक्स्ट है कि वह बिंदु जहां किसी वस्तु का संपूर्ण भार कार्य करता है उसे किस रूप में जाना जाता है? उसे किस रूप में जाना जाता है? तो याद रखिएगा उसे गुरुत्व का केंद्र के रूप में जाना जाता है, ऑप्शन नंबर सी होगा। उसके बाद यहाँ पे है कि सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों में और निवेश का दौर कब से प्रारंभ हुआ? और निवेश का दौर कब से प्रारंभ हुआ? तो देखिए दो ऑप्शन दिया हुआ है, उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी, उन्नीस सौ पचासी से अठासी। इसका बाकी का जो ऑप्शन है आइए पहले उसको भी देख लेंगे। यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन जो है इधर और दिया हुआ है यहाँ पे उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे और उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे दिया हुआ है। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अठहत्तर, अठहत्तर नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी है। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे उन्यासी नंबर क्वेश्चन देखिए इस पे कह रहा है कि पुलिस, न्याय, स्थानीय स्वशासन, स्वास्थ्य, कृषि, सिंचाई आदि विषयों को किस सूची में रखा गया है? किस सूची में रखा गया है? तो इसे राज्य सूची के अंतर्गत रखा गया है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे देखिए इस पे कह रहा है कि यदि घोल से धातु ए धातु बी को प्रतिस्थापित करती है तो धातु ए के बारे में पूछा जा रहा है, तो सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए कि बी की तुलना में अधिक प्र, प्रतिक्रियाशील है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन दिया हुआ है देखिए कह रहा है निम्नलिखित में से किसका उपयोग सिरका तैयार करने में किया जाता है? निम्नलिखित में से किसका उपयोग सिरका तैयार करने में किया जाता है? तो याद रखिएगा इसका सही आंसर देखिए एसिटिक एसिड यानी कि एसिटिक अम्ल का उपयोग जो है सिरका बनाने में किया जाता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि शरीर की मुद्रा और संतुलन नियंत्रित होता है किसके द्वारा? किसके द्वारा होता है? तो यह होता है अनुमस्तिष्क के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद तिरासी का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देखिए इसमें कह रहा है कि फिजी की राजधानी कौन सी है? फिजी की राजधानी, तो फिजी की राजधानी जो है यह सुवा है, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस स्थिति में जल का वाष्पीकरण बढ़ेगा? किस स्थिति में जल का वाष्पीकरण बढ़ेगा? तो यह हो जाएगा देखिए जल के तापमान में वृद्धि से, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद छियासी का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। सतासी नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कह रहा है दिए गए चित्र में सन्निहित उत्तर आकृति का चयन करें। चलिए पहले इसका चित्र देख लीजिए और उसके बाद देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा सतासी का वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन दिया है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर अट्ठासी कह रहा है कि कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? किसके समकालीन थे? तो याद रखिएगा यह बाबर के समकालीन थे। ठीक है, किसके समकालीन थे? बाबर के। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को राजभाषा के रूप में दर्जा प्रदान किया गया है? तो यह किया गया है देखिए अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस वन के तहत। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य है? निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य है? तो सत्य कथन यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर सी जो दिया हुआ है, सापेक्ष घनत्व की कोई इकाई नहीं होती है, यह कथन बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए है। उसके बाद है कि किसे भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है? किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा अल्फांसो डी अल्बुकर्क को जो है भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक वास्तविक संस्थापक जो है इसे माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। ठीक है, उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है तिरानवे नंबर, इसका सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कह रहा है इसमें कि प्रथम बार वर्ष 29 अगस्त राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया गया था, यानी कि 29 अगस्त को प्रथम बार कब राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया गया था? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में जो है प्रथम बार मनाया गया था। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। तो देखिए राष्ट्रीय खेल दिवस जो है यह उनतीस अगस्त को हॉकी के महान खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद की जयंती के दिन मनाया जाता है। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ दिया हुआ फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 95, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि अधिकेंद्र भूकंप का एक बिंदु है जो संबंधित है, जो संबंधित है किससे संबंधित है? तो यह भूकंप उद्गम केंद्र के ऊपरी भूपृष्ठीय बिंदु से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट है कि ओलंपिक ध्वज पर अंकित पांच छल्ले किसके प्रतीक है? किसके प्रतीक है? तो याद रखिएगा यह पांच महाद्वीपों के प्रतीक है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि रक्त के उचित स्कंदन के लिए निम्नलिखित में से किस विटामिन की आवश्यकता है? किस विटामिन की आवश्यकता है? तो दो ऑप्शन में दिया हुआ यहाँ पे विटामिन ए है, विटामिन ई है, दो ऑप्शन इसका और दिया हुआ, चलिए पहले उसको देख लीजिए।
देखिए दो ऑप्शन इधर और दिया हुआ है यहाँ पे, विटामिन डी है और विटामिन के है, तो राइट आंसर इसका विटामिन के, विटामिन के हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। निन्यानवे निन्यानवे नंबर क्वेश्चन जो दिया हुआ देखिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। उसके बाद कह रहा है कि अठारह सत्तावन के विद्रोह के दौरान दिल्ली में विद्रोह का सैन्य नेतृत्व किसने किया था? तो यह किया गया था बख्त खां के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 101। देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा 101 का वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 102, देखिए इस पे क्या रहा है कि भारत की केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश पर की गई थी? किसकी सिफारिश पर की गई थी? तो याद रखिएगा यह किया गया था देखिए संथानम समिति की सिफारिश पर। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 103 हो जाएगा और 103 का जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी है। 104 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा 104 का वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ जो दिया हुआ है, कह रहा है कि संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो चलिए पहले इसका ऑप्शन देख लेते हैं। देखिए चार ऑप्शन यहाँ दिया हुआ है, वाटर पोलो है, रग्बी है, बेसबॉल है और पोलो है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। बेसबॉल जो है यह संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि नाइट्रोजन के निम्न ऑक्साइड में से किसको लाफिंग गैस के रूप में जाना जाता है? लाफिंग गैस के रूप में जाना जाता है, तो याद रखिएगा एन टू ओ यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड को लाफिंग गैस के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट है कि एक पूर्ण गैस की आंतरिक ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? एक पूर्ण गैस की आंतरिक ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? सही आंसर है इसका देखिए केवल तापमान पर, ठीक है, केवल टेम्परेचर। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिए, एक सौ आठ नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ जो दिया हुआ है, इसका जो सही आंसर हो जाएगा 108 का वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे 109 नंबर क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि रक्त का कौन सा घटक भोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन युक्त कचरे का परिवहन करता है? रक्त का वह कौन सा घटक है? तो देखिए सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, प्लाज्मा हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि सार्क साहित्य पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? किसे प्रदान किया गया? तो यह प्रदान किया गया देखिए कामुद शेख मुजीबुर रहमान को। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट है कि संविधान के अनुच्छेद 280 में वर्णित वित्त आयोग का निर्माण करता है। संविधान के अनुच्छेद 280 में वर्णित वित्त आयोग का निर्माण करता है। सही आंसर है देखिए भारत का राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि निम्नलिखित में से अवध के स्वायत्त राज्य का संस्थापक कौन था? तो सही आंसर इसका देखिए सादत खान बुरहान उल मुल्क हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर।
एंजिल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? एंजिल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो यह कैरोनी नदी पर स्थित है। ठीक है, कौन से नदी पर स्थित है? तो यह कैरोनी नदी पर स्थित है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही आंसर। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 114 का यहाँ सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। 115 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 115 का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी है। उसके बाद 116 नंबर क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान किबुल उद्यान लामजाओ कहाँ पर स्थित है? किबुल लामजाओ उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का देखिए यहाँ पे मणिपुर हो जाएगा। ठीक है, भारत के मणिपुर राज्य में जो है किबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही आंसर। 117 का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि गति का दूसरा समीकरण किसके बीच संबंध दर्शाता है? किसके बीच संबंध दर्शाता है? तो यह स्थिति और समय के बीच में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो इसके वर्तमान अध्यक्ष है अरुण कुमार मिश्रा। ठीक है, अरुण कुमार मिश्रा। और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई थी फ्रेंड्स? तो उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में, ये भी याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? तो वह हो जाएगा देखिए यहाँ पे असम, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है इसमें कि निम्न में से कौन सा एक सिकंदर के आक्रमण का प्रभाव नहीं था? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए कि इस आक्रमण ने पश्चिमोत्तर भारत में यूनानियों की स्थापना का मार्ग प्रशस्त किया। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। द्वितीय पंचवर्षीय योजना अवधि में स्थापित तीन लौह इस्पात संयंत्रों में कौन शामिल नहीं था? इनमें कौन शामिल नहीं था? तो देखिए इसमें बोकारो जो है यह शामिल इसमें नहीं था। ठीक है, बोकारो इसमें शामिल नहीं था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक सौ तेईस नंबर कह रहा है कि शहरी क्षेत्रों में आमतौर पर किस प्रकार की बेरोजगारी दिखाई देती है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का देखिए यहाँ पे शिक्षित बेरोजगारी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ चौबीस नंबर क्वेश्चन को देख लीजिए पहले। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 124 को पहले आप लोग देख लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे कथन दिया हुआ है, निष्कर्ष भी दिया होगा। चलिए आगे देखते हैं। ठीक है, देखिए निष्कर्ष भी इधर दिया हुआ है, कथन दिया हुआ था, और इसका जो सही आंसर हो जाएगा, सही आंसर जो इस क्वेश्चन का हो जाएगा फ्रेंड्स वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 125, और इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आप चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 126 नंबर क्वेश्चन, और 126 का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी देखिए इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आप चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 127 हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 127 होगा और देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक दुर्बल क्षारक है? निम्नलिखित में से कौन सा एक दुर्बल क्षारक है? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। N H four O H जो है इस क्वेश्चन का देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है 128 नंबर, इसका सही आंसर 128 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत में स्वपोषित विकास का उद्देश्य सर्वप्रथम अपनाया गया, कब अपनाया गया? तो यह अपनाया गया था देखिए तृतीय पंचवर्षीय योजना में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 130, क्वेश्चन नंबर 130 को देख लीजिए और इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 131, 131 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 132 कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से कौन सा इस समूह से संबंधित नहीं है। देखिए ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन है। 132 का सही आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि आधुनिक आवर्त सारणी के किस समूह में हैलोजन को स्थापित किया गया है। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का देखिए यहाँ पे 17 में जो समूह है उसी में हैलोजन को स्थापित किया गया है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन, यहाँ इसका जो सही आंसर हो जाएगा एक सौ चौंतीस का ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 135 में कह रहा है कि राष्ट्रीय आपातकाल के उद्घोषणा के प्रवर्तन रहने की स्थिति में विधानसभा की अवधि को कितने समय के लिए बढ़ाया जा सकता है? कितने समय के लिए? तो एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे 136 नंबर, 136 नंबर क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स यहाँ जो दिया हुआ है इसका जो सही आंसर हो जाएगा 136 का ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। 137 का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 138 और 138 का जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। 140 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। 141 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक सौ बयालीस नंबर क्वेश्चन को पहले देख लीजिए, उसके बाद इसका ऑप्शन देख लीजिए। यहाँ पे देखिए 142 का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। 143 का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है। 144 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। 145 का ऑप्शन नंबर सी।
146 नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए एक नंबर का दिया हुआ है, कह रहा है इसमें हिंदुस्तानी संगीत का सबसे पुराना घराना कौन सा है? हिंदुस्तानी संगीत का सबसे पुराना घराना कौन सा है? तो वह है देखिए ग्वालियर घराना, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है दिल्ली के किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर भी जजिया लगाया था? दिल्ली के किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया था? तो वो हो जाएगा देखिए यहाँ पे फिरोज तुगलक ने लगाया था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है कि अपने जीवन काल में कई जीवों से भोजन करने वाला जीव क्या कहलाता है? तो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी यानी कि परभक्षी कहलाता है, वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आइए अब इस सेट का लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक घर्षण बल के बिना मुश्किल हो जाता है? तो वह है देखिए यहाँ पे गीले संगमरमर के फर्श पर चलना, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर। तो तो फ्रेंड्स ये था आज का सेट नंबर चार, जिसमें हम लोग टोटल 150 प्रश्न कवर किए हैं। उम्मीद करते हैं कि आज का सेट भी आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। और अगर आप लोग इसका पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस सारे वीडियो का लिंक दे दिया जाएगा, यहाँ से आप लोग देख लीजिएगा, या फिर हमारे चैनल के प्लेट में जाके आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं। ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।